नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा छठ पूजा का संबंध कैसे है महाभारत के कर्ण और द्रौपदी से, साथ ही में भगवान श्री राम से छठ पूजा का क्या संबंध है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार छठ पर्व की शुरुआत महाभारत काल में हुई थी। सबसे पहले सूर्यपुत्र कर्ण ने सूर्यदेव की पूजा शुरू की। कर्ण भगवान सूर्य के परम भक्त थे। वह प्रतिदिन घंटों कमर तक पानी में खड़े होकर सूर्य को अर्घ देते थे। सूर्य की कृपा से ही वह महान योद्धा बने। आज भी छठ में अर्घदान की यही परंपरा प्रचलित है। पौराणिक कथाओं के अनुसार द्रौपदी ने भी की थी छठ पूजा। छठ पर्व के बारे में एक कथा और भी है। इसके अनुसार जब पांडव अपना सारा राजपाट जुए में हार गए, तब द्रौपदी ने छठ व्रत रखा। उनकी मनोकामनाएं पूरी हुई और पांडवों को राजपाट वापस मिल गया। लोक परंपरा के अनुसार सूर्यदेव और छठी मैया का संबंध भाई भाई बहन का है, इसलिए छठ के मौके पर सूर्य की आराधना फलदायी मानी गई है। भगवान श्री राम और माता सीता ने भी छठ पूजा की थी। ऐसा माना जाता है कि भगवान श्री राम और माता सीता जब वनवास से अयोध्या वापस आए थे तो उन्होंने भी छठ पूजा की थी। इसीलिए दिवाली के छठे दिन ये इस पूजा का विधान माना जाता है। भगवान श्री राम के सूर्यवंशी होने की वजह से सूर्य की पूजा करना प्राकृतिक और स्वाभाविक ही है श्री राम के लिए। छठ की यह परंपरा आज भी चली आ रही है और आगे भी चलती रहेगी। छठ के व्रतधारी लगातार 36 घंटे का कठोर व्रत रखते हैं। इस दौरान पानी भी ग्रहण नहीं किया जाता है। पहला दिन कार्तिक शुक्ल चतुर्थी नहाय खाए के रूप में मनाया जाता है। बांस की टोकरी में अर्घ का सूप सजाया जाता है और व्रती के साथ परिवार तथा पड़ोस के सारे लोग अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ देने का दृश्य भक्तिमय होता है। सभी छठ व्रती नदी या तालाब के किनारे एकत्रित होकर सामूहिक रूप से अर्घदान संपन्न करते हैं। छठ घाट की तरफ जाती हुई महिलाएं रास्ते में छठ मैया के गीत गाती हैं। इनके हाथों में अगरबत्ती, दीप, जलपात्र होता है। घाट पर पहुंचकर व्रती पानी में प्रवेश करके सूर्यदेव का ध्यान करते हैं। पानी कमर तक होना चाहिए। संध्या काल में जब सूर्य अस्त होने लगता है तब अलग अलग बांस और पीतल के बर्तनों में रखे प्रसाद को तीन बार सूर्य की दिशा में दिखाते हुए जल से स्पर्श कराते हैं। ठीक इसी तरह अगले दिन सुबह में उगते सूर्य की दिशा में प्रसाद को दिखाते हुए तीन बार जल के प्रसाद के बर्तन को स्पर्श करवाते हैं। परिवार के लोग प्रसाद पर लोटे से कच्चा दूध अर्पित करते हैं। जय छठी मैया। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो कृपया इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही में अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं ताकि जो भी नई नोटिफिकेशन हो वो तुरंत आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।